नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। और मेरा नाम आशा गुप्ता है। देखिए, ये मेरी पहली वीडियो है यूट्यूब पर और बाय फेस मैंने कभी वीडियो क्रिएट्स नहीं की है, तो मुझे एक्सपीरियंस नहीं है। अगर कुछ भी गड़बड़ हो तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं जो टॉपिक पे negative people in our life, right. पहले मेरा एक सवाल है, उसका आप सब जवाब दें। <clears throat> इसे हम कम्युनिकेशन की तरह रखेंगे, ज़्यादा मतलब ऐसे फॉर्मल वाला नहीं होगा ये वीडियो। <clears throat> तो सवाल ये है, मुझे आप बताएँ कि आपकी लाइफ को सबसे ज़्यादा अफेक्ट कौन सी चीज़ करती है? परिस्थितियाँ, situations, circumstances, environment, thought process and conditions, क्या स्ट्रगल लाइफ का, नेगेटिव लोग, कौन सी चीज़ है जो हमें सबसे ज़्यादा अफेक्ट करती है हमारे जीवन में? इस पर आप विचार करें और आपका जो भी आंसर है उसे कमेंट में दें। Definitely I will read your comment and I will answer your comments. कौन सी ऐसी चीज़ है, इस पर हम कभी गहराई से विचार नहीं करते हैं, ठीक है। मैं एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी। अभी हम लोगों ने, ASHA COUNSELOR ने लगभग सेवन सिक्स सेवन स्कूल्स में काउंसलिंग की। हमने पूरे स्कूल्स को काउंसलिंग काउंसिल किया है। लगभग हमने five to seven thousand student की लास्ट टू मंथ में काउंसलिंग की और हमने बहुत इन्जॉय किया, हमने बहुत मज़े किए। और मेरे काफ़ी सीनियर क्लासेस के साथ सेशंस थे और आने वाले टाइम पे हम और भी सेशंस करने वाले हैं अलग अलग जगह पर। तो मेरा जो वहाँ पर ये डिस्कशन हुआ था स्टूडेंट्स के साथ, जब हम negative family environment and negative P how to deal with the negative peoples एक टॉपिक कर रहे थे, तब ये टॉपिक आया था। तो मैंने भी उनसे यही सवाल किया जैसे मैं आपसे कर रही हूँ, आप अपने आंसर्स कमेंट में देंगे, ठीक है। तो अब हम अपने टॉपिक पे आते हैं, मेरा इस पे क्या पर्सपेक्टिव है। ऐसा होता है कि परिस्थितियाँ हमारे जीवन में आती हैं, राइट। हमारे जीवन में अलग अलग परिस्थितियाँ आती हैं, सर्कमस्टेंसेस आते हैं, सिचुएशंस आती हैं। कई बार हमारे खुद के थॉट प्रोसेस होते हैं, हमारे खुद के पैटर्न्स होते हैं। ये सब चीज़ें ना सिचुएशनल होती हैं। इन सब चीज़ों से हम बाय द टाइम डील करते हैं, लर्न करते हैं और मूव ऑन हो जाते हैं, ठीक है। इनको इनको ख़त्म करके आगे बढ़ना आसान होता है और एक टाइम के बाद ये आती हैं और सिचुएशंस चली जाती हैं, पैटर्न्स आते हैं। अगर हम अपने आप की हीलिंग जर्नी करते हैं तो पैटर्न सॉल्व हो जाते हैं और परिस्थितियों से हम लड़ लेते हैं, ये हमारे लिए डीप ट्रॉमा नहीं बनते। लेकिन हमारी लाइफ में जो लोग होते हैं वो हमारे साथ लंबे समय तक होते हैं। फैमिली होती है बाय बाय बर्थ, हमारे पेरेंट्स एंड तक हमारे साथ रहते हैं कहीं ना कहीं, हस्बैंड, वाइफ, बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड्स, और टीचर्स से भी हमारा अच्छा बॉन्ड होता है। हम जो है प्रोफेशनल लाइफ में भी लोगों को डील करते हैं।
और हमारा उनसे एक अच्छा, वो लोग हमें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। एक्चुअली जो हमारे आसपास के लोग होते हैं वो हमें काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करते हैं और अगर हमारे वो क्लोज वन होते हैं तो वो हमें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, क्योंकि हमारी कंडीशनिंग, हमारा थॉट प्रोसेस बहुत ज़्यादा उनसे प्रभावित होता है। आई होप कि आप इस बात से एग्री करेंगे। I don't know, अगर डिसएग्री भी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, I don't have problem, right. <clears throat> तो वो लोग हमें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में मुझे ऐसा लगता है कि जब भी हम अपनी लाइफ में लोगों को एंट्री करते हैं, एंट्री देते हैं, लोगों को चुनते हैं अपने जीवन में। देखिए, कुछ लोगों को हम चुन नहीं सकते, लाइक हमारे पेरेंट्स होते हैं, हम उन्हें चुन नहीं सकते, वो हमें बाय बर्थ मिलते हैं। फैमिली हम चुन नहीं सकते, राइट। लेकिन बहुत सारे रिलेशंस हम चुन सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। और जैसे फ्रेंड्स, <coughs> सॉरी, फ्रेंड्स हमारी लाइफ को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, ठीक है। अच्छी फ्रेंड सर्कल हमें बहुत ग्रो की तरफ लेके जा सकता है। एक नेगेटिव फ्रेंड सर्कल, एक ख़राब फ्रेंड सर्कल हमारे हमारे डाउनफॉल का बड़ा कारण हो सकता है। एक मिनट, तो एक नेगेटिव फ्रेंड सर्कल हमारे डाउनफॉल का एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है। तो फ्रेंड सर्कल हमें बहुत अफेक्ट करता है। इसके बाद जो है जिसे हम चुनते हैं हमारे टीचर्स, ठीक है, हम काफ़ी हद तक उन्हें चुन सकते हैं, हम अपने टीचर्स से बहुत अफेक्ट होते हैं। देन हम अपने कॉलीग्स जिन सर्कमस्टेंसेस में हम काम करते हैं उनसे बहुत अफेक्ट होते हैं। देन हम अपने Relationships में, लाइक ख़ास तौर पे हम अपने रिलेशनशिप में बहुत अफेक्ट होते हैं, लाइक हमारा हस्बैंड है, वाइफ है, बॉयफ्रेंड है, गर्लफ्रेंड है, ठीक है, ये सारे Relationships हमें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, ठीक। तो ये जो लोग होते हैं हमारी लाइफ में, जो पीपल्स होते हैं, जो हमारी सराउंडिंग में होते हैं, इन अगर हमारी लाइफ में सब कुछ अच्छा है, मान लो मेरा करियर अच्छा चल रहा है, मेरा बिजनेस अच्छा चल रहा है, मेरी जॉब अच्छी चल रही है, मेरी एजुकेशन बहुत अच्छी चल रही है, मैं करियर में बहुत ग्रो कर रही हूँ, <coughs> मैं मेंटली और इमोशनल भी बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति में हूँ, लेकिन सब कुछ ठीक चल रहा है, I mean I mean to say that. लेकिन अगर मेरी लाइफ में सपोज दैट मेरा हस्बैंड बहुत टॉक्सिक है, क्या लगता है कैसी होगी ज़िंदगी? आप सब कुछ डील कर पा रहे हैं, ऑफिस को बहुत अच्छे से डील कर रहे हैं, फैमिली लाइफ को डील करने की बहुत अच्छे से कोशिश कोशिश कर रहे हैं, या आपकी वाइफ बहुत टॉक्सिक है, क्या होगा? क्योंकि ये रिलेशनशिप हमें बहुत अफेक्ट करता है। बॉयफ्रेंड बहुत टॉक्सिक है, मारपीट करता है, झगड़े करता है, शक करता है, गर्लफ्रेंड बहुत टॉक्सिक है, क्या लगता है क्या लाइफ होगी? फैमिली में मदर बहुत टॉक्सिक है, कैसी होगी ज़िंदगी? सोचिए।
सब कुछ आप डील कर सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है सब कुछ आप बहुत इजीली उससे ओवरकम भी हो सकते हैं, लेकिन एक नेगेटिव रिलेशनशिप ख़ासतौर पर उनसे आप बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं या आप उनसे मूव ऑन नहीं कर सकते, उनसे बाहर नहीं निकल सकते। ये रिलेशनशिप, नेगेटिव रिलेशनशिप जो है हमें बहुत ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। Sometime we are not able to deal with them. कई बार मेंटल इमोशनल हेल्थ ख़राब होने का हमारे ये जो Relationships होते हैं ना, ये बहुत बड़ा कारण होते हैं। कई बार ये लाइफ टाइम चलते हैं। जैसे सपोज that किसी की मदर बहुत टॉक्सिक है और वो हमेशा बच्चे को कोसती रहती है, है ना, मतलब नेगेटिव बातें करती है उसके बारे में, उसके लिए नेगेटिव सिचुएशंस क्रिएट करती है। उस बच्चे की कंडीशनिंग कैसी होगी? वो बच्चे के अंदर चाहे कितनी भी पोटेंशियल हो, वो एक्चुअल में अपनी पोटेंशियल का यूज़ नहीं कर पाएगा। एक्चुअल में वो अपनी चीज़ों को, मेंटली इमोशनल हेल्थ को कभी बैलेंस नहीं रख पाएगा। ठीक है, तो कोई भी रिलेशनशिप में मुझे ऐसा लगता है ये हमारी ह्यूमन लाइफ में हमको जो लोग होते हैं वो सबसे ज़्यादा अफेक्ट करते हैं। और सबसे बड़ी जो गलती हम लोग क्या करते हैं, वो भी यही करते हैं कि आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा देखा जाता है, या मतलब नॉर्मली देखा जाता है कि लोग लोगों को चुनते समय, यानी लोगों को अपनी लाइफ में एंट्री देते समय ही ध्यान नहीं रखते। हम बहुत लोनली हैं सब शायद, है ना, तो उस खालीपन को भरने के लिए ना कुछ भी भर लेते हैं, कुछ भी ले आते हैं जीवन में, कुछ भी कर लेते हैं। तो मुझे लगता है ये एक बहुत बड़ा मिस्टेक है जो हम करते हैं। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम करते हैं ना, मुझे ऐसा लगता है कि हम नेगेटिव लोगों से डील नहीं कर पाते। आई थिंक हमारे पास एक सही अप्रोच नहीं है कि हम उन्हें डील कैसे करें। तो ये एक बहुत बड़ा सेटबैक है हमारी मेंटल इमोशनल हेल्थ ख़राब होने का, हमारी सिचुएशंस को डील ना कर पाने का। आप कितनी भी आपके अंदर पोटेंशियल है, आप कितने भी अच्छे हैं, मेंटली अच्छे हैं, इमोशनली अच्छे हैं, आप कितने भी इंटेलिजेंट हैं, आप कितने भी महान हैं, मतलब you have all the abilities, all the qualities, all the gifts from the God, but if a one person in your in your life, your life will be destroyed. It will definitely happen. तो इस पॉइंट पर आकर के मुझे ऐसा लगता है कि नेगेटिव लोगों से डील करना is a very important thing. दूसरी चीज़, हमेशा दूसरों की तरफ ना उंगली उठाएं, कई बार आप भी नेगेटिव हो सकते हैं, राइट? तो ये भी समझने की ज़रूरत है।
तो इसी को हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे कि नेगेटिव लोगों को आइडेंटिफाई कैसे करना है, हम क्या मिस्टेक्स करते हैं। वीडियो पसंद आई है, डिस्कशन पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट करें, वीडियो पस लाइक करें, शेयर करें। नहीं पसंद आया है वो भी आप बता सकते हैं कभी क्या है, क्योंकि मैंने कहा मैंने फ़र्स्ट टाइम वीडियो बनाई है, मुझे नहीं आता। तो अगर कुछ नहीं भी पसंद आया है तो please you can share in comment, तो I will improve myself. Thank you so much. नमस्ते, have a wonderful day, bye.